नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel science class and GK पर। देखो आज का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, जो हमने plant growth वाला पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर पढ़ा था, plant hormone के बारे में, एक ही वीडियो के अंदर कंप्लीट हार्मोन पढ़ लिए थे। एग्जाम की दृष्टि से कौन कौन सी चीजें पूछी जाती है वो ही मैंने उनके अंदर पॉइंट है वो नोट आपके नोट किए थे। तो उसी की तरह आज हम यहाँ पे जो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा यहाँ पे दीप्तिकालिता के बारे में पढ़ेंगे। दीप्तिकालिता यहाँ पे क्या होती है, एग्जाम की दृष्टि से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैंने यहाँ पे नोट के, हैंड राइटिंग ये नोट्स मैंने आपको बनाए एकदम, और इसी के थ्रू हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं आज की क्लास। और जो भी स्टूडेंट्स क्लास देख रहे हैं वो कमेंट्स कर दिया करो भाई, मुझे पता चले कि आप क्लास से देखते हो और क्लास से आपको कैसी लग रही है यहाँ पे, तो वो आप जरूर कमेंट्स कर दिया करो, क्योंकि यही आपके जो कमेंट्स है मुझे ये जो मैं आपके लिए कार्य कर रहा हूँ बिल्कुल फ्री, वो प्रेरित करते हैं यहाँ पे। अगर कमेंट्स वगैरह नहीं होते तो मुझे भी ऐसा लगता है कि भाई बच्चों को ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही होगी या फिर कोई स्टूडेंट देख भी नहीं रहा होगा यहाँ पे। तो एक बार आप कमेंट्स ज़रूर कर दें जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देखते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आप कंटिन्यू बस पढ़ते रहिए चीज़ों को, एग्जाम है वो आसानी से आपका क्रैक हो जाएगा, आप कोई भी टेंशन ना लें, बेफिक्र होइए। और ऐसा कंटेंट आपको बिल्कुल फ्री है, वो और कहीं नहीं प्रोवाइड होगा यहाँ पे, एकदम अच्छा कंटेंट दे रहा हूँ मैं आपको यहाँ पे, हर एक चीज़ मैं आपको डिटेल से बता रहा हूँ। और चीज़ें जो एग्जाम में पूछने लायक है वही हमें पढ़नी है, बिना फालतू की कोई चीज़ यहाँ पे नहीं पढ़नी है। तो देखो यहाँ पे सिलेबस के अंदर एक पॉइंट लिखा हुआ है कि पादप वृद्धि और आपके गतियां, तो उन्हीं में से आपकी ये टॉपिक है दीप्तिकालिता के बारे में। इस दीप्तिकालिता के बारे में पढ़ते हैं, दीप्तिकालिता का मतलब होता क्या है। दीप्तिकालिता का नॉर्मली मतलब समझना, पुष्पन के लिए आवश्यक प्रकाश की अवधि, पुष्पन के लिए आवश्यक प्रकाश की जो अवधि होती है उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे दीप्तिकालिता कहते हैं। तो यहाँ पे ध्यान में रखना भाई, पादपों के अंदर जो पुष्प लगते हैं उसे हम पुष्पन कहते हैं, पुष्प लगने को, और उसके लिए कितने प्रकाश की आवश्यकता होती है वो आपकी क्या कहलाती है यहाँ पे दीप्तिकालिता कहलाती है। अब देखो इसको समझना कैसे, मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। ये मानो भी हमारे सामने यहाँ पे प्लांट्स है, ठीक है, ये प्लांट है और इसको हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ग्रीष्म ऋतु में आपके उगा सकते हैं। कौन सी ऋतु में? यहाँ पे ग्रीष्म ऋतु में। और एक ये जो दूसरा प्लांट है हमारे सामने, इसको हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सर्दी की ऋतु में उगा सकते हैं। तो आपने देखा होगा भाई कई फसलें हम गर्मी में उगाते हैं और कई आपके सर्दी में उगाते हैं, ऐसा क्यों? क्योंकि देखो एक रीजन है इसके पीछे, उस रीजन को आपको पकड़ना है तब आपको दीप्तिकालिता यहाँ पे समझ में आ जाएगी। क्या रीजन है? तो एकदम छोटा सा रीजन है भाई, गर्मी के अंदर आप देखोगे यहाँ पे कि जो दिन होते हैं वो दिन क्या होते हैं यहाँ पे लंबे होते हैं, दिन क्या होते हैं यहाँ पे लंबे। और इस समय ग्रीष्म ऋतु के अंदर यहाँ पे रात क्या होती है आपकी छोटी होती है। एक तो ये रीजन रहता है यहाँ पे। इसके अलावा सर्दी के अंदर क्या है यहाँ पे भी दिन होते हैं वो आपके छोटे होते हैं, दिन क्या होते हैं यहाँ पे छोटे होते हैं।
और इस समय आपके सर्दी के समय या जो आपकी रात्रि होती है वो रात्रि क्या होती है यहाँ पे लंबी। यही तो रीजन है यहाँ पे सर्दी और गर्मी के दिनों के अंदर। भाई सर्दी और गर्मी के दिनों में यहाँ पे क्या डिफरेंस होता है, तो ग्रीष्म ऋतु में दिन लंबे रात छोटी, सर्दी में दिन छोटे और रात लंबी। ये रीजन तो आपको पता होगा, आप भी जानते हैं बिल्कुल सर, ये रीजन तो पता हमें, लेकिन इसका पीछे पुष्पन से पौधों से क्या रिलेटेड, तो ध्यान में रखना गर्मी की ऋतु के अंदर जो पौधे हमने बोए हैं और इसके ऊपर जो आपके पुष्प लगेंगे उसके लिए लंबे प्रकाश की आवश्यकता होती है। और लंबा प्रकाश का मतलब ऐसा नहीं आपके साइज में लंबा, मतलब उसकी अवधि है प्रकाश की ज्यादा होनी चाहिए। और प्रकाश की अवधि कब ज्यादा होती है आपके गर्मी के दिनों के अंदर, क्योंकि गर्मी के दिन क्या होते हैं यहाँ पे लंबे लंबे दिन होंगे तो प्रकाश भी ज्यादा रहेगा। तो इस समय यहाँ पे ध्यान में रखना, गर्मी के अंदर प्लांट वही उगाए जाते हैं जिनको लंबे प्रकाश की आवश्यकता होगी। अगर इस प्लांट को हमने सर्दी की ऋतु में उगाया तो ये आपकी उगा ही नहीं देगा, मतलब आपकी इसके अंदर पुष्पन होगा ही नहीं, प्लांट उगेगा ही नहीं यहाँ पे। आई बात समझ में? और यहाँ पे सर्दी की ऋतु में के अंदर ये जो प्लांट बोया है इसको यहाँ पे ध्यान में रखना कम प्रकाश की आवश्यकता होती है। और कम प्रकाश मतलब छोटा दिन की आवश्यकता होगी, छोटा दिन रहेगा तो प्रकाश अपने आप कम रहेगा, तो सर्दी में आपके दिन क्या होते हैं छोटे और प्रकाश भी क्या रहेगा कम। तो ऐसी कंडीशन के अंदर इसको यहाँ पे पुष्पन के लिए कम प्रकाश की क्या होती है यहाँ पे आवश्यकता होती है। और इस सर्दी वाले को अगर गर्मी में उगाएंगे तो पुष्पन होगा क्या, नहीं होगा सर। बस ये चीज आप समझ जाना यहाँ पे कि गर्मी के अंदर प्लांट्स को गर्मी में क्यों उगाए जाते हैं, गर्मी के मौसम वाले, तो ध्यान में रखना यहाँ पे भी उनको यहाँ पे पुष्पन के लिए अधिक प्रकाश की आवश्यकता होती है और सर्दी वाले को यहाँ पे पुष्पन के लिए कम प्रकाश की आवश्यकता होती है। तो यही तो बात है यहाँ पे कि जो पुष्पन के लिए जो प्रकाश की जो अवधि होती है वही आपकी क्या कहलाती है यहाँ पे दीप्तिकालिता कहलाती है। आई बात समझ में यहाँ पे। फिर नेक्स्ट पढ़ो, नेक्स्ट यहाँ पे पुष्पन पर दीप्तिकालिता के प्रभाव का जो सबसे पहले अध्ययन वैज्ञानिक ने किया था वो आपके गार्नर और आपके एलार्ड थे। तम सबसे पहले प्रयोग किसमें किया था यहाँ पे, तंबाकू के अंदर प्रयोग किया था। तंबाकू की कौन सी किस्म, तो किस्म का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे मैरीलैंड मेमोथ, ये आपके तंबाकू की किस्म है, इसके ऊपर यहाँ पे प्रयोग किया गया था। इसको बसंत ऋतु में उगाते हैं तो इसमें पुष्पन नहीं होता है, यहाँ पे पुष्पन नहीं होता है। लेकिन इसी ऋतु को सॉरी इसी किस्म को अगर हम यहाँ पे ग्रीष्म ऋतु में उगाते हैं तो इसके अंदर यहाँ पे पुष्पन हो जाता है। तो पुष्पन के लिए प्रकाश की अवधि अलग थी तभी तो नहीं हुआ यहाँ पे, गर्मी के अंदर तो पुष्पन हो जाता है। तो ये आपके तंबाकू के ऊपर प्रयोग किया गया, ध्यान में रखना। तंबाकू कौन सी किस्म, तो मैरीलैंड मेमोथ यहाँ पे इसकी किस्म है। अब देखो दीप्तिकालिता का यहाँ पे वर्गीकरण, अगर यहाँ पे प्रकाश की कम आवश्यकता हो, प्रकाश की कम आवश्यकता हो, आपको पता होगा कि जो टोटल दिन होता है वो चौबीस घंटे का होता है। कितने घंटे का, चौबीस घंटे का होता है। और गर्मी के दिनों के अंदर आप देखते हो यहाँ पे नॉर्मली कि सुबह आप साढ़े पांच बजे नॉर्मली आपके उजाला हो जाता है और लगभग आपकी सात बजे तक ये आपके उजाला रहता है ना, या साढ़े छह के आसपास, छह पैंतालीस के आसपास ये उजाला रहता है। मतलब बारह घंटे से अधिक यहाँ पे आप देख सकते हो कि बारह घंटे है, बारह घंटे से अधिक आपके लंबा दिन होता है।
नेक्स्ट आपके सर्दी के अंदर यहाँ पे दिन छोटे होते हैं, मतलब दिन है वो आपके लगभग आपके 11 घंटे के आसपास या साढ़े ग्यारह घंटे के, या फिर आपके नॉर्मली ग्यारह दस घंटे पैंतालीस मिनट ऐसा कुछ होगा, मतलब प्रकाश की जो अवधि होती है वही आपके ये होती है। तो यहाँ पे दीप्तिकालिता के अंदर सबसे पहला जो प्लांट्स है यहाँ पे वो है यहाँ पे अल्प दीप्तिकाली पादप। अल्प दीप्तिकाली पादप का मतलब शॉर्ट डे प्लांट। मुझे आशा है कि आपको ये क्लियर दिखाई दे रहा होगा, और क्लियर दिखाई दे रहा है तो आप कमेंट्स भी जरूर करना है यहाँ पे। अब देखो अल्प दीप्तिकाली पादप, अल्प दीप्तिकाली को हम कहते हैं शॉर्ट, आपके इसमें यहाँ पे एसडीपी मतलब short day plant. Short day का मतलब जिसको कम दिन की आवश्यकता होगी, इसका मतलब ये हुआ यहाँ पे भी क्रांतिक दीप्तिकाल से कम अवधि के प्रकाश की आवश्यकता होती है, तो वो आपके क्या कहलाते हैं यहाँ पे अल्प दीप्तिकाली पादप। अल्प का मतलब कम प्रकाश की आवश्यकता, कम का मतलब 12 घंटे से कम प्रकाश की आवश्यकता होगी यहाँ पे, तो 12 घंटे से कम लंबे दिन की अवधि, तो दिन की अवधि कम होगी तो रात्रि की अवधि क्या हो जाएगी ज्यादा, तो यहाँ पे 14 से 16 घंटे रात्रि की क्या होती है यहाँ पे आवश्यकता होती है। अब रात में मतलब रात लंबी हो रही है ज्यादा, तो इसे हम यहाँ पे दीर्घ रात्रि पादप भी कहते हैं, मतलब रात लंबी तो दीर्घ रात्रि पादप भी कहते हैं। क्लियर है ना बात यहाँ पे समझ में आ रही है चीजें, चीजें समझो आसानी से, और आसानी से जो कॉन्सेप्ट होगा मैं बिल्कुल आपको यहाँ पे समझाऊंगा, आपको समझाऊंगा एकदम अच्छे से। अब इसके उदाहरण आप विशेष तौर से ध्यान में रख लेना, डायरेक्ट तंबाकू हो गया, सोयाबीन हो गया, गन्ना, डहलिया, शकरकंद और आपकी सरसों, ये आपके इसमें अल्प दीप्तिकाल पादप में आते हैं। तो ये ग्रीष्म ऋतु का और आपके सर्दी की ऋतु का जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था, इसको विशेष तौर से ध्यान में रखना, और ये इससे सारी चीजें आपकी यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। अब चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अब देखो नेक्स्ट हमारे सामने, अब नेक्स्ट हमारे सामने यहाँ पे एलडीपी। एलडीपी का मतलब होता है यहाँ पे लॉन्ग डे प्लांट। क्या होता है यहाँ पे, इसका मतलब होता है लॉन्ग डे प्लांट। लॉन्ग का लॉन्ग डे मतलब लंबे दिन की आवश्यकता, लंबे दिन वाले पादप। तो ऐसे पादप जिनको 12 घंटे से अधिक जो लंबे दिन होते हैं उनकी आवश्यकता होती है। तो इसे क्रांतिक दीप्तिकाल से अधिक प्रकाश, क्रांति का मतलब एक फिक्स कोई अवधि है प्रकाश की, उससे अधिक का प्रकाश चाहिए ज्यादा तो वो आपके लॉन्ग डे प्लांट, उससे कम चाहिए तो वो आपके शॉर्ट डे प्लांट। तो क्रांतिक दीप्तिकाल से अधिक प्रकाश हमें इसमें चाहिए, मतलब इसमें यहाँ पे 12 घंटे से लंबे दिन तथा रात्रि क्या होगी यहाँ पे छोटी। अब रात छोटी है तो इसे हम यहाँ पे अल्प रात्रि पादप भी कहते हैं। जैसे कि उदाहरण पालक हो गया, मूली हो गया, चुकंदर हो गया, गेहूं, गाजर और आलू। तो ये उदाहरण भी आपको साथ में ध्यान में रखने हैं कि एसडीपी प्लांट्स कौन कौन से हैं और एलडीपी जो प्लांट्स हैं वो यहाँ पे कौन कौन से, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट। नेक्स्ट आप देख सकते हो हमारे सामने कि जो नेक्स्ट है आपके सामने दिवस उदासीन पादप। दिवस उदासीन, दिवस उदासीन का मतलब दिन के प्रति उदासीन है, कोई प्रभाव ही नहीं पड़ेगा दिन की अवधि कितनी भी हो, रात की अवधि कितनी भी हो यहाँ पे। तो इसे यहाँ पे शॉर्ट में डीएनपी कहा है हमने यहाँ पे, ठीक है, डे न्यूट्रल प्लांट्स। तो पुष्पन क्रिया पर दीप्तिकालिता का कोई प्रभाव नहीं होता है। तो टमाटर हो गया, कपास हो गया, मक्का, मिर्च और सूरजमुखी, इनके ऊपर दिन की अवधि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इनकी किस्म ऐसे भी है जो आप सर्दी गर्मी में कभी भी उगा सकते हो। तो ये ध्यान में रखना है यहाँ पे कि जो आप देखोगे बारह महीने आपको ये बाजार के अंदर मिलती हुई दिखाई देगी ये किस्में, ठीक है। तो टमाटर, कपास, मक्का, मिर्च और सूरजमुखी, ये आपके दिवस उदासीन पादप होते हैं यहाँ पे, मतलब प्रकाश की अवधि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, दीप्तिकालिता का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब नेक्स्ट यहाँ पे आपको पूछे भी दीप्तिकालिता है, इसके अंदर यहाँ पे दीप्तिकालिता है, तो दीप्तिकालिता है इसका प्रेरण स्थल कौन सा होता है, मतलब दीप्तिकालिता का मेन प्रभाव पादप के किस भाग के ऊपर पड़ता है। तो ध्यान में रखना यहाँ पे कि जो पत्तियां और आपके कलियां होती है वो आपके यहाँ पे दीप्तिकालिता का प्रेरण स्तर होती है, मतलब इनके ऊपर प्रकाश का प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट टॉपिक, अब नेक्स्ट है हमारे सामने यहाँ पे दीप्तिकालिता की क्रियाविधि को समझना। भाई दीप्तिकालिता है, इसकी क्रियाविधि किस प्रकार से होती है। एक बार मैं इस स्लाइड को है थोड़ा जूम भी यहाँ पे कर देता हूं आसानी से, भाई आपको सारी चीजें है वो यहाँ पे क्लियर भी दिखाई दे। एक मिनट, मैं इस स्लाइड को थोड़ा जूम कर देता हूँ, है ना। एक मिनट एक मिनट, क्या हो गया भाई, ये लो। एक मिनट, इस स्लाइड को मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, आपको सारी चीजें हैं वो आसानी से यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। और मैं खुद को अपने आप को भी थोड़ा छोटा कर लेता हूँ कि भाई सारी चीजें आपको एकदम अच्छे से क्लियर दिखाई दे, कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए। ये लो, देखो दीप्तिकालिता की जो क्रियाविधि है उसको समझना है यहाँ पे, ठीक है। अब ठीक है, अब दीप्तिकालिता की क्रियाविधि में देखो सबसे पहले क्रियाविधि के अंदर यहाँ पे एक फ्लोरिजन परिकल्पना आती है, फ्लोरिजन परिकल्पना, ठीक है। और फ्लोरिजन जो परिकल्पना है ये आपकी चेलिया खान परिकल्पना भी कहते हैं, क्योंकि ये वैज्ञानिक का नाम है यहाँ पे चेलिया खान। अब इसके अंदर क्या होता है कि भाई फ्लोरिजन होता है, ये एक प्रकार का क्या है यहाँ पे हार्मोन है, और ये हार्मोन कहाँ पे बनता है सर, ये पत्तियों के अंदर हार्मोन बनता है। किसके अंदर बनता है, पत्तियों के अंदर। ये परिकल्पना की गई थी सिर्फ, हार्मोन तो हमने पांच ही पढ़े रियल में, लेकिन ये फ्लोरिजन प्रकार का हार्मोन पत्तियों में बनता है। फ्लोरिजन के अंदर क्या क्या होता है, तो फ्लोरिजन है वो आपके जिब्रेलिन और आपके एंथोसिनिन से यहाँ पे मिलकर बना होता है। और जिब्रेलिन है ये स्तंभ के परिवर्धन एवं वृद्धि के लिए आवश्यक होता है, और एंथोसिनिन जो होता है पदार्थ ये पुष्पन प्रेरण के लिए क्या होता है, आवश्यक होता है। ये चीज आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है फ्लोरिजन के बारे में। तो फ्लोरिजन पूछे एक प्रकार का क्या है, तो हार्मोन बताने भी फ्लोरिजन एक प्रकार का क्या होता है यहाँ पे हार्मोन होता है। अब नेक्स्ट जो दूसरा सिद्धांत आता है, ये सिद्धांत आता है यहाँ पे फाइटोक्रोम सिद्धांत। फाइटोक्रोम सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था, तो ये दो वैज्ञानिक के नाम यहाँ पे ध्यान में रखना, बोर्थविक और आपके यहाँ पे हेनरिक्स, इन्होंने यहाँ पे प्रतिपादित किया था। और पत्तियों में प्रकाशग्राही ऊतक फाइटोक्रोम होता है, मतलब पत्तियों के अंदर हमने बात की थी भी दीप्तिकालिता है तो उसका ग्रहण कौन करता है, पत्तियां या कलियां। तो यहाँ पे बात की गई है कि फाइटोक्रोम होता है ये एक प्रकार का प्रकाशग्राही ऊतक है जो पत्तियों में पाया जाता है, चमकीला नीला प्रोटीन पदार्थ है ये फाइटोक्रोम।
फाइटोक्रोम के दो रूप होते हैं यहाँ पे ध्यान में रखना, एक तो पी सात सौ तीस और एक कौन सा होता है यहाँ पे पी छह सौ साठ होता है। पी सात सौ तीस होता है ये आपके अवरक्त प्रकाश को अवशोषित करता है, जो सूर्य से आने वाला अवरक्त प्रकाश है, और पी छह सौ साठ होता है ये लाल प्रकाश को क्या करता है, अवशोषित करता है। तो ये एक दूसरे में इंटरचेंज होते रहते हैं। कैसे इंटरचेंज होते हैं आप देख सकते हो इस डायग्राम के अंदर, यहाँ पे ये इस प्रकार से आपके सामने डायग्राम है। भी ये जो प्रकाश है पी छह सौ साठ है, ये पी छह सौ सत्तर में आपके जब कन्वर्ट होगा तब आपके यहाँ पे जो यहाँ पे प्रकाश रहेगा वो कैसा रहेगा, यहाँ पे लाल प्रकाश, मतलब लाल प्रकाश से किसमें चेंज होता है आपके पी सात सौ तीस में, और ये पी सात सौ तीस आपके वापिस आपके अंधकार के अंदर चेंज होता है किसके अंदर, यहाँ पे पी छह सौ साठ। तो इस प्रकार से इंटरचेंज होता रहता है। हमें भी पी छह सौ आपके साठ और पी सात सौ तीस इनके बारे में ध्यान में रखना है भाई ये कौन से प्रकाश का यहाँ पे अवशोषण करते हैं। अब दीप्तिकालिता के बाद में लास्ट हमारा जो टॉपिक है एकदम अच्छा सा यहाँ पे वो है वसंतीकरण, बस ये लास्ट टॉपिक है। उसके बाद में आपके plant growth और आपके plant hormone वाला टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर एक नया टॉपिक कौन सा स्टार्ट करना है वो भी आप सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे कमेंट्स जरूर कर देना भाई, वही मैं आपको टॉपिक नेक्स्ट करूँ, आपको कौन सा टॉपिक चाहिए। मेरे हिसाब से आपके एनवायरमेंटल जो पर्यावरण वाला टॉपिक है वो बेस्ट रहेगा, वो एक बार हम कंप्लीट कर लेंगे पर्यावरण वाला। अब देखो यहाँ पे वसंतीकरण, वसंतीकरण के बारे में पहले आपके यहाँ पे लायंस को आपके वैज्ञानिक है इसने बताया था, प्रयोग किसके ऊपर क्या था इसने यहाँ पे चावल। वसंतीकरण का मतलब होता है भी कम ताप में पुष्पन को प्रेरित करना, सिंपल सा वर्ड समझो, वसंतीकरण का मतलब है कम ताप में पुष्पन को प्रेरित करना। और अगर यहाँ पे हम बात करें भी आपके पुष्पन को प्रेरित करना प्रकाश की अवधि में, वो तो दीप्तिकालिता, लेकिन अगर कम ताप में भी पुष्पन को प्रेरित कर दें तो वो तो आपके वसंतीकरण। एग्जाम्पल जैसे द्विवर्षी पौधे, द्विवर्षी का मतलब ऐसे पौधे जो आपके दो वर्ष तक जीवन काल रहता है वो द्विवर्षी पौधे, जिसकी चुकंदर हो गया, पत्ता गोभी हो गया, गाजर हो गया। एग्जाम्पल और लिखा है यहाँ पे भोजन वाले पौधे जैसे कि गेहूं, जो राई की दो किस्म होती है, एक तो जाड़े और एक आपकी बसंत की किस्म। जाड़े ऋतु में भी उगाई जाती है, बसंत ऋतु में भी इनको उगाई जाती है यहाँ पे। तो इनकी दो आपकी किस्में ध्यान में रखना, गेहूं, जो और राई, इनकी दो दो किस्म होती है जिनको जाड़े और वसंत ऋतु के अंदर भी उगाई जाती है। एक हमने plant hormone के अंदर विलग्न नाम पढ़ा था। विलग्न का मतलब होता है भाई पत्तियों का या फलों का अलग होना पेड़ पौधों से या नीचे गिर जाना, वो आपके विलग्न। विलग्न को प्रेरित करने वाला कारण क्या होता है भाई विलग्न का मतलब? विलग्न का कारण है कि अगर हार्मोन असंतुलन हो जाए तो पत्तियां गिरनी शुरू हो जाती हैं, फल आपके अपरिपक्व गिरने शुरू हो जाते हैं। और इसके अलावा जो ABA हार्मोन है ये भी आपके विलग्न को प्रेरित करता है, मतलब पत्तियों के गिरने को ये एब्सिसिक एसिड यहाँ पे हार्मोन बढ़ाता है। तो ये हमारा जो टॉपिक था यहाँ पे कंप्लीट होता है। एक तो यहाँ पे वसंतीकरण था, और वसंतीकरण के अलावा यहाँ पे एक आपकी दीप्तिकालिता था, और दीप्तिकालिता के अंदर हमने यहाँ पे तीन प्रकार के प्लांट्स पढ़े थे। एक तो यहाँ पे short day plant, long day plant और आपके दिवस उदासीन पादप। एकदम अच्छे से इसकी जो नोट्स की पीडीएफ व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगी, तो आसानी से वहां से आप देख सकते हो। वीडियो कैसा लगा वो भी आप जरूर कमेंट्स करना। मिलते हैं वापस नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और कमेंट्स जरूर कर देना, मुझे पता लगे कि स्टूडेंट क्लास देखते हैं और इनको एकदम क्लास अच्छी लगती है यहाँ पे। क्यों अब ऐसा तो नहीं आप मेरे सामने बैठे हो और मैं आपको पूछ सकता हूँ डायरेक्टली, एकदम आप कमेंट्स कर दिया करो, ठीक है। मिलते हैं वापस नेक्स्ट क्लास के अंदर।